हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel T S tailor point में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज का हमारा मेन टॉपिक है हाफ अस्तीन शर्ट की कटिंग किस प्रकार की जाती है। सबसे पहले दोस्तों एक बार नाप जान लेते हैं। लंबाई है 26 इंच, सीना है 34 इंच, शोल्डर है 17 इंच, आस्तीन है 8 इंच, मोहरी है साढ़े बारह इंच और कॉलर है साढ़े तेरह इंच। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों कपड़े को उल्टा करके बिछा लेना है दोस्तों और ये डबल फोल्ड भी कर लेना है। ये इस तरह से डबल फोल्ड करके उल्टा करके बिछा लेना है। यहाँ पर एक सीधी लाइन कर लें। शर्ट की लंबाई है दोस्तों 26 इंच, तो इसमें एक इंच प्लस करते हुए यहाँ पर 27 इंच पे निशान लगाना है। सेम निशान यहाँ पर भी एक लगा लेंगे 27 इंच पे। इसके बाद दोस्तों हम जो काज पट्टी और बटन पट्टी होता है उसके लिए दो इंच का यहाँ पर निशान लगाएंगे। यहाँ पर भी एक निशान लगा लेना है दो इंच का। इसके बाद इन निशानों को एक दूसरे से मिलाते हुए सीधा कर लेना है। यहाँ पर भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर शोल्डर जो डाउन होता है उसके लिए यहाँ पर दो इंच का निशान लगाएंगे। सेम निशान दोस्तों यहाँ पर एक और लगा लेना है दो इंच का। इसके बाद हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। हमारा सीना है चौंतीस इंच, तो चौंतीस का चौथा हिस्सा होगा साढ़े आठ इंच, लेकिन ये फिटिंग शर्ट है तो हम हाफ इंच माइनस करके आठ इंच पे यहाँ पर निशान लगाएंगे। ये इस तरह से आठ इंच पे निशान लगाना है दोस्तों। यहाँ पर भी एक निशान लगा लेना है। और इन सभी निशानों को एक दूसरे से मिलाते हुए सीधा कर लेना है दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर हमारा सत्रह इंच है तो सत्रह का हाफ करेंगे तो साढ़े आठ, तो हम एक निशान यहाँ पर साढ़े आठ पे लगाएंगे और यहाँ पर दो सूत एक और निशान लगाएंगे शेप देने के लिए। सेम निशान यहाँ पर लगाना है दोस्तों साढ़े आठ इंच शोल्डर का हाफ। और यहाँ पर दोस्तों अंदर साइड एक और निशान लगाना है दो सूत पे शेप देने के लिए, इस तरह से शेप देंगे। यहाँ पर दोस्तों हमारा सीना है चौंतीस, चौंतीस का चौथा हिस्सा होगा साढ़े आठ और उसमें पौने दो इंच यहाँ पर लूजिंग देंगे तो ये हो जाएगा सवा दस इंच। तो हमें यहाँ पर सवा दस इंच पे निशान लगाना है। ये इस तरह से निशान लगा लेंगे। सेम निशान दोस्तों सवा दस इंच पे यहाँ पर भी लगाना है। इसके बाद दोस्तों कॉलर का निशान लगाएंगे। कॉलर हमारा है साढ़े तेरह इंच, तो हम यहाँ पर ढाई इंच पे निशान लगाएंगे।
यहाँ पर भी नीचे की तरफ भी ढाई इंच पे निशान लगाएंगे। इसके बाद दोस्तों निशान को एक दूसरे से मिलाते हुए सीधा करना है। यहाँ पर शोल्डर डाउन किए हैं उसको भी सीधा कर लेंगे। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर शर्ट को फिटिंग शेप देंगे राउंड फंटी से। ये इस तरह से फिटिंग शेप देंगे दोस्तों। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर ओपन शेप देने के लिए लगभग सवा दो इंच पे यहाँ पर निशान लगाना है और यहाँ पर इस तरह से राउंड फंटी से फिटिंग शेप देना है। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर सवा दस का हाफ करेंगे और यहाँ पर एक निशान लगाना है और दोस्तों इस तरह से ओपन शेप देना है। ये इस तरह से देखिए दोस्तों ओपन शेप दे देंगे। यहाँ पर भी देखिए दोस्तों इस तरह से राउंड फंटी से इस तरह से शेप देना है। तो देखिए दोस्तों हमने जो दो दो सूत एक्स्ट्रा लिया हुआ है वहाँ पर रखेंगे और इस तरह से राउंड फंटी से शेप देंगे और यहाँ पर दोस्तों गोल शेप दे देना है इस तरह से। ये देखिए दोस्तों ये हमारा फ्रंट पार्ट का निशान हो गया कंप्लीट। अब हम इसकी करेंगे कटिंग। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे। तो इसके ऊपर हमको फ्रंट पार्ट को इस तरह से बिछा लेना है। और सबसे पहले दोस्तों क्योंकि हमारा बैक पार्ट पौन इंच छोटा रहता है फ्रंट पार्ट से, तो यहाँ पर एक निशान लगा लेना है ये इस तरह से। और जहाँ पर हमने पौन इंच का निशान लगाया हुआ है वहीं किनारे पर रखना है इस तरह से, तो हमारा जो बैक पार्ट है वो पौन इंच छोटा हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों हम बैक पार्ट डाउन करने के लिए साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पर भी एक निशान लगा लेना है साढ़े तीन इंच पे और इसको सीधा कर लेना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से हम बैक पार्ट को साढ़े तीन इंच डाउन करने रखेंगे शोल्डर कटिंग के लिए।
ये इस तरह से अच्छे से बिछा लेना है, सेट कर लेना है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, साढ़े तीन इंच पे हमने रखा हुआ है। इसके बाद दोस्तों हम बैक पार्ट में शोल्डर का निशान लगाएंगे। शोल्डर हमारा सत्रह इंच है तो सत्रह का हाफ करेंगे और उसमें बैक पार्ट में हम हाफ इंच प्लस करेंगे दोस्तों। तो ये हो जाएगा हमारा नौ इंच। नौ इंच पे निशान लगाना है। सेम निशान यहाँ पर भी एक लगा लेना है नौ इंच पे। इसके बाद दोस्तों इसको इस तरह से सीधा कर लेना है और यहाँ पर राउंड शेप, गोल शेप दे देना है दोस्तों। ये हो गया हमारा निशान कंप्लीट दोस्तों। अब हम इसकी कर लेंगे कटिंग।
पापा कपड़ा वाले आए।
यहाँ पर दोस्तों हम हाफ इंच यहाँ पर डाउन करेंगे, जिससे हमारा जो बैक पार्ट का शेप है अच्छे से आ सके। इस तरह से हाफ इंच इसको डाउन करेंगे दोस्तों, कम कर लेंगे। अब जो हमारा मेन टॉपिक है दोस्तों हाफ आस्तीन, तो हम यहाँ पर हाफ आस्तीन की कटिंग करेंगे। ये इस तरह से डबल करके फोल्ड कर लेना है, पहले दो बार फोल्ड करना है दोस्तों, और यहाँ पर एक सीधी लाइन कर लेना है। इसके बाद दोस्तों हमारा आस्तीन की लंबाई है आठ इंच, तो हम यहाँ पर हाफ इंच प्लस करते हुए साढ़े आठ इंच पे निशान लगाना है। ये देखिए दोस्तों, इस तरह से सेम निशान यहाँ पर एक और लगा लेना है और इसको एक दूसरे से निशान को मिलाते हुए सीधा कर लेना है। अब यहाँ पर दोस्तों हम लगभग दो से सवा दो इंच यहाँ पर फोल्ड के लिए लाइन करना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर मोरी का निशान लगाएंगे। हमारा मोरी है साढ़े बारह इंच, तो साढ़े बारह का हाफ होगा सवा छः, तो हमें यहाँ पर मोरी के लिए सवा छः इंच पे निशान लगाना है ये इस तरह से दोस्तों। और यहाँ पर आर्म होल डाउन करेंगे तीन इंच। यहाँ पर दोस्तों हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। हमने फ्रंट पार्ट में आर्म होल को आठ इंच लिया है, तो हम यहाँ पर आठ इंच पे निशान लगाएंगे आर्म होल के लिए। और इस तरह से इसको राउंड शेप कर लेना है दोस्तों, गोल शेप कर लेना है। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर जो मोहरी के लिए निशान लगाए हैं वहाँ पर थोड़ा सा तिरछा कर लेंगे, क्रॉस कर लेंगे और इस तरह से निशान लगाते हुए हम जो आर्म होल डाउन किए हैं वहीं पर हम इस तरह से मिलाएंगे इसको। ये हमारा सिलाई वाला निशान है दोस्तों, यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे। उसके बाद दोस्तों हम एक्स्ट्रा यहाँ पर रखेंगे। ये एक्स्ट्रा निशान है दोस्तों, जो एक्स्ट्रा रहता है सिलाई के बाद, ये इस तरह से दोस्तों।
इसके बाद हम इसकी कटिंग कर लेंगे। आ। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर एक कट लगा लेंगे ताकि हम जब स्टिचिंग करेंगे तो हम यहाँ पर हमको आसानी होगी यहाँ पर फोल्ड करने में। इसके बाद हम एक तरफ को डाउन करेंगे। जो हमारा डाउन किया हुआ है पार्ट रहता है वो फ्रंट पार्ट में रहता है दोस्तों। तो इस तरह से हम एक तरफ को डाउन करेंगे, इस तरह से लगभग हाफ से पौन इंच करेंगे डाउन। ये इस तरह से देखिए दोस्तों, ये हमारा फ्रंट पार्ट में आएगा और ये हमारा बैक पार्ट में जिस तरफ डाउन नहीं किए हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर हम शोल्डर की कटिंग करेंगे। सबसे पहले ये जो आड़ा तिरछा है इसको सीधी स्केल से सीधा कर लेना है, एक लाइन कर लेना है दोस्तों, और इसको कटिंग करके सबसे पहले निकाल लेंगे। इसके बाद इस तरह से डबल करके फोल्ड कर लेना है दोस्तों। और हमारा शोल्डर है सत्रह इंच, तो सत्रह का हाफ होगा साढ़े आठ इंच, और उसमें हाफ इंच प्लस करके यहाँ पर जो आएगा नौ इंच, तो हमारा नौ इंच आएगा, तो लगभग नौ इंच साढ़े नौ इंच पे यहाँ पर फोल्ड करना है। हमने बैक पार्ट को साढ़े तीन इंच डाउन किया था दोस्तों, तो हम यहाँ पर शोल्डर की जो चौड़ाई है वो साढ़े तीन इंच में डेढ़ इंच प्लस करके पाँच इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ पर साढ़े तीन में दो इंच प्लस करेंगे दोस्तों तो साढ़े पाँच इंच, तो इस तरह से निशान लगाएंगे साढ़े पाँच इंच, और ऊपर की तरफ डेढ़ इंच यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। और हमने फ्रंट पार्ट का काला लिया था ढाई इंच, तो इसमें हाफ इंच प्लस करके तीन इंच पे यहाँ पर एक निशान लगाना है। ये देखिए दोस्तों इस तरह से। और हमारा शोल्डर है दोस्तों सत्रह इंच, तो यहाँ पर सत्रह का हाफ होगा साढ़े आठ, उसमें हाफ इंच प्लस करेंगे तो नौ इंच, तो नौ इंच पे निशान लगाना है। यहाँ पर भी लगाना है दोस्तों नौ इंच पे, और लगभग दो सूत यहाँ पर एक्स्ट्रा निशान लगाना है दोस्तों शेप देने के लिए। और यहाँ पर जो सेम निशान लगाना है दोस्तों वहाँ पर लगाए थे। ये देखिए दोस्तों साढ़े पाँच और डेढ़ इंच। अब इसको एक दूसरे को सीधा कर लेना है दोस्तों, एक दूसरे को निशान को मिलाते हुए ये इस तरह से यहाँ पर भी सीधा कर लेंगे दोस्तों। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर राउंड फंटी से इस तरह से राउंड शेप देंगे। ये देखिए दोस्तों हमने जो दो सूत एक्स्ट्रा लिया हुआ है राउंड फंटी से राउंड शेप देना है। और यहाँ पर दोस्तों गोल शेप दे देना है, ये इस तरह से गोल शेप देना है। यहाँ पर हम कटिंग कर लेंगे दोस्तों। अब तो इस तरह से दोस्तों आप भी हाफ अस्तीन शर्ट की कटिंग आसानी से कर सकते हैं दोस्तों।